नमस्कार साथियों, आज हम आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट MCQ लेकर आए हैं जो एंटी ट्यूबरकुलोसिस ड्रग से हैं। फर्स्ट MCQ है हमारा, peripheral neuritis caused by isoniazid can be prevented by administration of. Question क्या कह रहा है कि जो पेरिफेरल न्यूराइटिस की जो प्रॉब्लम होती है वह आइसोनियाजिड की वजह से होती है, तो नीचे दिए गए में से किसकी वजह से, किसके एडमिनिस्ट्रेशन से इसको प्रिवेंट किया जा सकता है। Option A anti inflammatory agents, option B vitamin B six, option C anti convulsants, option D vitamin B twelve. देखिए आइसोनियाजिड क्या है, एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है और इसके साइड इफेक्ट जो होते हैं, एक होता है पेरिफेरल न्यूराइटिस और एक होता है हेपेटाइटिस। तो पेरिफेरल न्यूराइटिस क्या होता है, इसमें जो पेरिफेरल एरिया जैसे हैंड और फिट हो गए, इनमें क्या होता है, न्यूराइटिस हो जाता है। जो नर्व होती है उनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, तो वहाँ पर वीकनेस, नंबनेस और पेन देखने को मिलता है। किसकी वजह से? आइसोनियाजिड की वजह वजह से। तो आइसोनियाजिड के दो साइड इफेक्ट होते हैं मेनली, एक हेपेटाइटिस और एक होता है पेरिफेरल न्यूराइटिस। तो आइसोनियाजिड के जो साइड इफेक्ट होते हैं इनको प्रिवेंट करने के लिए जो विटामिन बी सिक्स होती है इसको एडमिनिस्टर किया जाता है। तो option B is the right answer. Vitamin B six जो होती है वह आइसोनियाजिड के एंटीडोट में यूज की जाती है। तो option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a patient with tuberculosis who is on isoniazid therapy should also be administer. Question क्या कह रहा है कि एक पेशेंट है ट्यूबरकुलोसिस का और वह आइसोनियाजिड थेरेपी ले रहा है, तो उसको और क्या साथ में एडमिनिस्टर करना चाहिए। Option A thiamine, option B riboflavin, option C nicotinic acid, option D pyridoxine. देखिए आइसोनियाजिड क्या है, एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है और इसके साइड इफेक्ट जो होते हैं वह होता है एक हेपेटाइटिस और दूसरा होता है पेरिफेरल न्यूराइटिस। पेरिफेरल न्यूराइटिस। तो हेपेटाइटिस और पेरिफेरल न्यूराइटिस जो होते हैं इनको प्रिवेंट करने के लिए पायरिडॉक्सिन साथ में एडमिनिस्टर करनी चाहिए। तो option D is the right answer. Pyridoxine क्या होती है? विटामिन बी सिक्स होती है और आइसोनियाजिड की वजह से हेपेटाइटिस और पेरिफेरल न्यूराइटिस देखने को मिलती हैं, तो इनको प्रिवेंट करने के लिए साथ में पायरिडॉक्सिन को भी एडमिनिस्टर करना चाहिए। देखिए ऑप्शन में दिए गए सभी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हैं। थियामिन बी वन को कहते हैं, राइबोफ्लेविन जो होती है बी टू को कहते हैं, निकोटिनिक एसिड जो होती है वह बी थ्री को कहते हैं और पायरिडॉक्सिन बी सिक्स को कहते हैं। तो साथ में आइसोनियाजिड के पायरिडॉक्सिन यानी बी सिक्स देनी चाहिए। तो option D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following anti tubercular medication has the side effect of peripheral neuritis. Question क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए में से कौन सी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है जिसका साइड इफेक्ट जो होता है वह पेरिफेरल न्यूराइटिस होता है। Option A pyrazinamide, option B ethambutol, option D rifampicin, option D isoniazid. देखिए नीचे दिए गए ये सभी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग हैं और इसका जो साइड इफेक्ट होता है पेरिफेरल न्यूराइटिस जो होता है वह आइसोनियाजिड का साइड इफेक्ट होता है। तो option D is the right answer. जो आइसोनियाजिड एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती है इसका साइड इफेक्ट एक हो गया पेरिफेरल न्यूराइटिस और दूसरा होता है हेपेटाइटिस। जो रिफाम्पिसिन होता है इसका रेड और ऑरेंज कलर की यूरिन रिफाम्पिसिन में देखने को मिलती है। एथाम्बुटोल जो होती है यह ओकुलर टॉक्सिसिटी काउज करती है, जो आई में टॉक्सिसिटी काउज करती है, आई में टॉक्सिसिटी काउज करती है। और जो पैराजीनामाइड जो होती है यह हेपेटाइटिस, इसमें क्या होता है हेपेटाइटिस इसमें, इसमें भी देखने को मिलता है इसका साइड इफेक्ट। और यूरिक एसिड लेवल जो होता है वह इंक्रीज हो जाता है। रिफाम्पिसिन में रेड और ऑरेंज कलर की यूरिन हो जाती है। और आइसोनियाजिड के साइड इफेक्ट पेरिफेरल न्यूराइटिस और हेपेटाइटिस। तो पेरिफेरल न्यूराइटिस जो है वह आइसोनियाजिड का साइड इफेक्ट है। तो option D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है all of the following are bactericidal drugs except. Question क्या कह रहा है, नीचे दिए गए सभी बैक्टीरियासिडल ड्रग हैं एक्सेप्ट यानी एक को छोड़कर। Option A rifampicin, option B isoniazid, option C ethambutol, option D pyrazinamide. देखिए बैक्टीरिया क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, नीचे दिए गए सभी बैक्टीरियासिडल ड्रग हैं एक को छोड़कर। बैक्टीरियासिडल ड्रग कौन सी होती हैं? बैक्टीरियासिडल वह एंटीबायोटिक ड्रग होती हैं जो बैक्टीरिया को किल करने की कैपेसिटी रखती हैं। भाई वह एंटीबायोटिक जो बैक्टीरिया को किल कर देती हैं उन्हें बैक्टीरियासिडल कहते हैं। तो नीचे दिए गए सभी बैक्टीरियासिडल ड्रग हैं एक को छोड़कर। रिफाम्पिसिन, आइसोनियाजिड, पैराजीनामाइड ये बैक्टीरियासिडल ड्रग हैं। और एक को छोड़कर एक्सेप्ट में पूछा गया है तो एथाम्बुटोल जो है वह बैक्टीरियासिडल ड्रग नहीं है, तो option C is the right answer.
Rifampicin, isoniazid, pyrazinamide bactericidal drug हैं। इथाम्बुटोल जो होती है ये बैक्टीरियोस्टेटिक होती है, स्टेटिक होती है। यह क्या करती है, जो बैक्टीरिया होता है उसकी ग्रोथ को इनहिबिट कर देती है, उसकी ग्रोथ को इनहिबिट करती है। बैक्टीरियासीडल क्या करती है, यह बैक्टीरिया को किल कर देती है। तो इथाम्बुटोल जो है वह बैक्टीरियोस्टेटिक है। तो option C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following anti tubercular drug is bacteriostatic. Question क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए में से कौन सी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है जो बैक्टीरियोस्टेटिक है। Option A rifampicin, option B ethambutol, option C I N H जिसे आइसोनियाजिड कहते हैं, ऑप्शन डी स्ट्रेप्टोमाइसिन। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, नीचे दिए गए में से कौन सी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग जो बैक्टीरियोस्टेटिक हो। बैक्टीरियोस्टेटिक कौन सी ड्रग होती है? बैक्टीरियोस्टेटिक वह ड्रग होती है जो बैक्टीरिया की ग्रोथ को इनहिबिट कर देती है या उसकी ग्रोथ को रोक देती है। तो नीचे दिए गए में से कौन सी ड्रग है जो बैक्टीरियोस्टेटिक है? तो वह option B ethambutol. Ethambutol bacteriostatic drug है जो बैक्टीरिया की ग्रोथ को इनहिबिट कर देती है। रिफाम्पिसिन, I N H, streptomycin यह बैक्टीरियोसीडल हैं, यह बैक्टीरियोसीडल हैं जो क्या करती हैं, बैक्टीरिया को किल करने की कैपेसिटी रखती हैं या बैक्टीरिया को किल कर देती हैं। तो क्वेश्चन में बैक्टीरियोस्टेटिक पूछा गया है, तो option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, drug used for tuberculosis include all except. Question क्या कह रहा है कि ड्रग जो सभी ट्यूबरक्लोसिस में यूज की जाती हैं केवल एक को छोड़कर। Option A dapsone, option B rifampicin, option C ethambutol, option D isoniazid. देखिए आइसोनियाजिड क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, सभी ट्यूबरकुलर ड्रग हैं एक को छोड़कर। तो आइसोनियाजिड, इथाम्बुटोल, रिफाम्पिसिन ये एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग हैं, एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग हैं। और डेप्सोन जो होती है यह लेप्रोसी में यूज की जाती है। तो ऑप्शन ए जो है वह एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग नहीं है, तो option A is the right answer. जो डेप्सोन जो होती है वह एंटी लेप्रोसी ड्रग है और यह लेप्रोसी को ट्रीट करने के लिए यूज की जाती है, और सभी जो हैं वह एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग हैं। तो एक्सेप्ट में option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, all the drug are given orally under DOTS programme except. Question क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए सभी ड्रग्स हैं DOTS प्रोग्राम के अंडर ओरली दी जाती हैं, केवल एक को छोड़कर। Option A isoniazid, option B rifampicin, option C ethambutol, option D streptomycin. देखिए नीचे दिए गए सभी ड्रग्स हैं जो ओरली दिए जाते हैं DOTS प्रोग्राम में, केवल एक को छोड़कर। तो आइसोनियाजिड, रिफाम्पिसिन और एथाम्बुटोल जो हैं यह ओरली दिए जाते हैं और स्ट्रेप्टोमाइसिन है यह ओरली नहीं दी जाती है। तो option D is the right answer. A B C orally दिए जाते हैं DOTS प्रोग्राम के अंडर, जो ऑप्शन डी है यह ओरली नहीं दिया जाता है, तो option D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, optic neuropathy is the side effect of which of the following drug. Question क्या कह रहा है कि जो ऑप्टिक न्यूरोपैथी है वह साइड इफेक्ट है नीचे दिए गए में से किस ड्रग का। Option A ethambutol, option B isoniazid, option B C streptomycin, option D pyrazinamide. देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो ऑप्टिक न्यूरोपैथी है वह मेनली किसका साइड इफेक्ट है नीचे दिए गए में से कौन सी ड्रग का। तो ऑप्टिक न्यूरोपैथी जो है यह इथाम्बुटोल का साइड इफेक्ट है, तो option A is the right answer. Optic neuropathy जो है वह आई में प्रॉब्लम को कहते हैं और आई से मतलब होता है जो ई होती है यह आई को इंडिकेट करती है। इथाम्बुटोल जो ऐसी ड्रग है जो जिसका साइड इफेक्ट जो है वह आई पे होता है। और आइसोनियाजिड जो होती है इसका साइड इफेक्ट जो होता है पेरिफेरल न्यूरोपैथी और हेपेटाइटिस जो होता है। स्ट्रेप्टोमाइसिन जो होती है इसका साइड इफेक्ट जो होता है ऑटोटॉक्सिसिटी, यह एट्थ क्रेनियल नर्व जो होती है उसको डैमेज करती है, तो इसकी वजह से ऑटोटॉक्सिसिटी होती है। पैराजीनामाइड यूरिक एसिड को इंक्रीज करती है और हेपेटाइटिस कॉज करती है। तो ऑप्टिक न्यूरोपैथी का पूछा गया है, optic neuropathy is the side effect of ethambutol, तो option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these used in multi drug resistance tuberculosis. Question क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए में से कौन सी हैं जो मल्टी ड्रग रेसिस्टेंस ट्यूबरकुलोसिस में यूज की जाती है। Option A ciprofloxacin, option B penicillin, option C metronidazole, option D linezolid. देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, मल्टी ड्रग रेसिस्टेंस ट्यूबरकुलोसिस में कौन सी ड्रग जो है वह यूज की जाती है। तो मल्टी ड्रग रेसिस्टेंस जिसे एम डी आर टी बी कहते हैं। एम डी आर टी बी में क्या होता है, जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलस ट्यूबरकुलर बेसिलाई जो होता है वह कम से कम दो ड्रग्स पर रेसिस्टेंस हो जाता है तब उसे एम डी आर टी बी कहते हैं। तो दो ड्रग्स कौन कौन सी, आइसोनियाजिड और रिफाम्पिसिन। कम से कम दो ड्रग पर रेसिस्टेंस होने पर ही उसको एम डी आर टी बी कहेंगे। तो एम डी आर टी बी होने पर जो ड्रग थेरेपी स्टार्ट की जाती है वह की जाती है second line drug therapy start की जाती है। तो सेकेंड लाइन ड्रग थेरेपी जो होती है उसमें लाइनजोलिड जो होती है वह सेकेंड लाइन ड्रग थेरेपी में आती है। तो option D is the right answer. जो लाइनजोलिड होती है यह सेकेंड लाइन ड्रग थेरेपी में आती है। तो यही एम डी आर टी बी में दी जाएगी दिए गए ऑप्शन में। Option D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है multi drug resistance tuberculosis treatment involve all drug except. Question क्या कह रहा है, जो एम डी आर टी बी होती है उसमें उसके ट्रीटमेंट में सभी ड्रग्स जो हैं वह इन्वॉल्व की जाएंगी एक को छोड़कर। Option A kanamycin, option B ethionamide, option C rifampicin, option D cycloserine. देखिए जो एम डी आर टी बी होती है, एम डी आर टी बी जो होती है इसमें कम से कम दो ड्रग्स जो होती हैं वह रेसिस्टेंस हो जाती हैं। एक होती है आइसोनियाजिड, दूसरी होती है रिफाम्पिसिन। कम से कम दो ड्रग जो होती हैं उस पर माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलर बेसिलाई जो होता है वह रेसिस्टेंस हो जाता है तब एम डी आर टी बी कहते हैं। जब एम डी आर टी बी होती है तो जब ड्रग थेरेपी इसमें स्टार्ट की जाएगी वो होती है सेकेंड लाइन ड्रग थेरेपी, और रिफाम्पिसिन जो होती है वह सेकेंड लाइन ड्रग थेरेपी में नहीं आती है। तो एक्सेप्ट में option C is the right answer. Rifampicin जो है वह एम डी आर टी बी में यूज नहीं की जाएगी। और रिफाम्पिसिन पर क्या होता है, जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस ट्यूबरकुलर बेसिलाई जो होता है वह रेसिस्टेंस होता है तभी उसको एम डी आर टी बी कहते हैं। तो उसमें कैनामाइसिन, इथियोनामाइड, साइक्लोसेरिन जो होती है यह सेकेंड लाइन ड्रग होती हैं और यह एम डी आर टी बी में दी जाएंगी। जो रिफाम्पिसिन जो होती है इस पर क्या होता है, रेसिस्टेंस होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तो ऑप्शन सी जो है वह राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a second line drug for tuberculosis. Question क्या कह रहा है, नीचे दिए गए में से कौन सी है जो सेकेंड लाइन ड्रग है ट्यूबरक्लोसिस के लिए। Option A isoniazid, option B rifampicin, option C ethambutol, option D amikacin. देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि नीचे दिए गए में से कौन सी ड्रग है जो सेकेंड लाइन ड्रग है ट्यूबरक्लोसिस के लिए, तो option D is the right answer. Isoniazid, rifampicin और एथाम्बुटोल जो होती हैं यह फर्स्ट लाइन ड्रग होती हैं ट्यूबरक्लोसिस के लिए, और अमिकासिन जो होती है यह सेकेंड लाइन ड्रग होती है ट्यूबरक्लोसिस के लिए। अमिकासिन के साथ साथ कैनामाइसिन, साइक्लोसेरिन और इथियोनामाइड जो होती है यह सेकेंड लाइन ड्रग में आती हैं। तो ऑप्शन डी जो है वह राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all of the following are the side effect of rifampicin except. Question क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए सभी साइड इफेक्ट हैं रिफाम्पिसिन के, एक को छोड़कर। Option A dizziness, option B anorexia, option C orange coloured urine, option D hypertension. देखिए जो रिफाम्पिसिन ड्रग होती है एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती है, और इसके जो साइड इफेक्ट होते हैं वह होते हैं हेपेटोटॉक्सिसिटी। हेपेटोटॉक्सिसिटी के साथ साथ नेफ्रोटॉक्सिसिटी होती है। Hepatotoxicity, nephrotoxicity, nausea, anorexia, dizziness, red और ऑरेंज कलर्ड यूरिन इसके साथ साथ देखने को मिलती हैं। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया भी इसमें देखने को मिलती है। लेकिन जो हाइपरटेंशन होता है यह रिफाम्पिसिन का साइड इफेक्ट नहीं है, तो एक्सेप्ट में option D is the right answer. Dizziness, anorexia, orange coloured urine यह सभी इसमें देखने को मिलते हैं। इनके साथ साथ हेपेटोटॉक्सिसिटी और नेफ्रोटॉक्सिसिटी और थ्रोम्बोसाइटोपिनिया भी देखने को मिलती है। लेकिन हाइपरटेंशन जो होता है यह रिफाम्पिसिन का साइड इफेक्ट नहीं है, तो option D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, duration of treatment of a child for TB with AIDS. Question क्या कह रहा है कि एक एड्स का बच्चा है जिसमें ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट के लिए जो ट्रीटमेंट के लिए टाइम ड्यूरेशन होगा वह कितना होगा। Option A six months, option B nine months, option C twelve months, option D eighteen months. देखिए जो एड्स का बच्चा है उसमें ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट का ड्यूरेशन जो होगा वह होगा ट्वेल्व मंथ। तो option C is the right answer. वैसे तो यूजुअली नाइन मंथ होता है, जो आइसोनियाजिड का रिक्वायरमेंट ट्रीटमेंट होता है वह नाइन मंथ के लिए होता है, लेकिन अगर एड्स है साथ में तो जो इम्यूनिटी होती है वह डिक्रीज हो जाती है, इसलिए जो ट्रीटमेंट ड्यूरेशन होती है वह नाइन मंथ से बढ़ाकर ट्वेल्व मंथ कर दी जाती है। तो option C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, among these which anti tubercular drug will damage eighth cranial nerve. Question क्या कह रहा है, अमोंग दीज नीचे दिए गए सभी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग में कौन सी है जो एट्थ क्रेनियल नर्व को डैमेज करती है। Option A ethambutol, option B I N H जिसे आइसोनियाजिड कहते हैं, option C pyrazinamide, option D streptomycin. देखिए नीचे दिए गए सभी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग हैं, लेकिन इनमें से वह एंटी ट्यूबरकुलर बतानी है जो एट्थ क्रेनियल नर्व को डैमेज करती है। देखिए जो स्ट्रेप्टोमाइसिन होती है यह एट्थ क्रेनियल नर्व को डैमेज करती है, इसकी वजह से क्या होता है, ऑटोटॉक्सिसिटी, ऑटोटॉक्सिसिटी होती है और इसी की वजह से एट्थ क्रेनियल नर्व डैमेज होती है। तो option D is the right answer. Pyrazinamide जो होती है यह यूरिक एसिड लेवल को इंक्रीज करती है और हेपेटाइटिस इसमें देखने को मिलता है। आइसोनियाजिड जो होती है वह पेरिफेरल न्यूरोपैथी, पेरिफेरल न्यूराइटिस और हेपेटाइटिस इसमें देखने को मिलती है। इथाम्बुटोल जो होती है यह ओकुलर टॉक्सिसिटी काउज करती है। क्वेश्चन में जो पूछा गया है option D is the right answer. चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a thirty year old pregnant woman is diagnosed with pulmonary tuberculosis, which of the following drug should not be given. Question क्या कह रहा है कि एक thirty year old pregnant woman है जिसको डायग्नोस हुई है पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस, तो कौन सी ड्रग है जो प्रेग्नेंट वुमेन में नहीं दी जा सकेगी। Option A I N H जिसे आइसोनियाजिड कहते हैं, option B rifampicin, option C streptomycin, option D ethambutol. देखिए जो स्ट्रेप्टोमाइसिन होती है यह एट्थ क्रेनियल नर्व को डैमेज करती है, जिसकी वजह से ऑटोटॉक्सिसिटी होती है। अगर प्रेग्नेंट वुमेन में स्ट्रेप्टोमाइसिन दिया जाएगा तो वह फीटस की एट्थ क्रेनियल नर्व को डैमेज कर सकती है और फीटल में टेरेटोजेनिक इफेक्ट काउज करेगी। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन जो ड्रग है वह प्रेगनेंसी में कंट्रा इंडिकेटेड होती है। तो option C is the right answer. Thirty year old pregnant woman diagnose हुई है तो उसमें स्ट्रेप्टोमाइसिन जो ड्रग है वह नहीं दी जाएगी। तो option C is the right answer.
Thank you. खुश रहो, मस्त रहो, मेहनत से पढ़ते रहो। जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना।